बिहार में क्यों मचा हुआ है हंगामा? बीजेपी किन मांगों को लेकर सड़क पर उत्री है? क्या है पूरा मामला? बात करेंगे इस विडियो में नमस्कार मैं हूँ सवर्ण और आप देख रहे हैं अंकर तो सबसे पहले ये जानते है कि आज याने की 13 जुलाई को बिहार में क्या कुछ हुआ? तो आज बड़ी संख्या में बीजेपी कारे करता और नेता सरकार के खिलाफ आवाज उठाते हुए गांधी मैदान की तरफ बढ़ने लगे इस मार्श में पूद्व उपमुख्यमंत्री, शिश्वील कुमारमोदी, रेणू देवी, शेहनवाज हुसैन, तारकिशोर यादों के साथ कई बड़े नेता और पूर्व मंत्री शामिल थे पटना की गांधी मैदान से विधानसभा मार्श कर रहे बीजेपी नेताओं और कारकरताओं पर बिहार पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया बीजेपी का विधानसभा मार्श पटना की गांधी मैदान से शुरू हुआ था जो की विधानसभा तक जाना था इस दोरान हजारों की संख्या में बीजेपी के कारिकरता डाग बंगला चौराहे पर जमा हो गए थे पुलिस ने डाग बंगला चौराहे पर बीजेपी कारिकरताओं को रोकने की कोशिश की पर जब वो नहीं माने तो उन पर जम कर लाठियां बरसाई गई इस दोरान बीजेपी कारिकरताओं पर वोटर केरन का भी प्रयोग किया गया बीजेपी नेताओं ने आरोप लगाया है कि उनके साथ दुर्विभार किया गया है अप तोड़ा ये भी जान लेते हैं कि बीजेपी नेता और कारिकरता प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं तो तीन ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर बिहार में बीजेपी लगातार सरकार को घे रही है। पहला जो मुद्दा है जो सबसे जादा गर्माया हुआ है वो है तेजस्वी यादों की गिरफतारी का। लांड पर जॉब मामले को लेकर सीविया इने चाशिट पाइल की जिसमें बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादों का भी नाम शामिल है। का जो सत्र चल रहा था उसमें भी इन मांगों को लेकर खूब बवाल मचा। विहार विधानसभा की कारवाही के दौरान 11 जुलाई को भाजपा विधायकों ने खुर्सियां फेक कर हंगामा किया था। कारवाही शुरू होते ही बीजपी विधायक वेल में आकर डिप्टी सीम तेजस्वी यादों के स्टीफे की मांग करने को लेकर हंगामा करने लगे। कुर्सी टेबल उठाकर पटकने लगे। इस बार विधानसभा के सत्र में भी खूब बवाल मचा है और इसी को लेकर आज बीजपी नेता सरकार के खिलाफ मार्श निकालने गए थे। सदर हम चलने नहीं देंगे जब तक हमारी मांग वो पूरी नहीं हो जाती जब तक तिजस्वी को बरखास नहीं किया जाता है। से आरोप जो है वो तै हो गया है इसके बाद भी वो कुछ बोल नहीं रहे हैं अपने उप मुख्य मंतरी का स्तीफा नहीं मांग रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि मैं चाहता हूँ कि मुख्य मंतरी नितीश कुमार खुद उप मुख्य मंतरी से स्तीफा मांगे और अपनी स्वच्छता का प्रमान दें। झाल बोल और उन्होंने जन्हों चाहता हैं।